खबरों की तरफ रुख करते हैं। त्रिमूर्ति सेगमेंट लेकर शरद हमारे साथ हर रोज की तरह जुड़ गए हैं। तीन शेयर्स जो कि आज खबरों के दम पर एक्शन में रहेंगे। शरद, गुड मॉर्निंग, आप बताइए।
जी बिल्कुल, सबसे पहले फोकस में रहेगा Zydus Wellness और यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने जो है एक ऑर्डर दिया है जहाँ पे कंपनी को डीबार कर दिया है मार्केट करने का प्रोडक्ट्स जो शुगर लाइट ब्रांड को है, और इसको जो है अवार्ड जो है प्ली को कर दिया है इन फेवर आप कह सकते हैं डेयरी प्रोडक्ट्स मेकर दिल्ली मार्केटिंग को। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो कंपनी है ऑलरेडी शुगर फ्री पहले बनाती थी और इसका लगभग 96% मार्केट शेयर कंपनी का था, तो इन्होंने एक नया ब्रांड बनाया शुगर लाइट, जहाँ पे स्टेविया बेस्ड एक टाइप का प्लांट होता है जो शुगर का सब्सटीट्यूट होता है, उसको वो मार्केट कर रहे थे। तो इसमें जो है एक नेगेटिव इंपैक्ट स्टॉक में आपको देखने मिल सकती है। दूसरा स्टॉक जो है फोकस में रहेगा वो है chemplast sanmar. यहाँ पे देखा जाए तो चौथे तिमाही के नतीजे बहुत वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं और जो है ऑफकोर्स जो इंपोर्ट्स बढ़ी है चाइना से और जो फ्यूल और पावर कॉस्ट के कारण जो है कंपनी के जो मार्जिन है उस पर बहुत एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है और एक स्लोअर रिकवरी देखने मिली है चाइना में। उसके कारण जो मैनेजमेंट का गाइडेंस भी है कि आगे जाते हुए पीवीसी प्राइजेस और मार्जिन जो है अंडर प्रेशर रहने वाले हैं, तो नंबर्स भी ख़राब आए और गाइडेंस भी वीक है, तो chemplast sanmar पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। तीसरा स्टॉक फोकस में रहने वाला EaseMyTrip, और यहाँ पे उनके जो कॉम्पिटिटर है मेक माई ट्रिप जो यूएस में लिस्टेड है, उन्होंने जो है कहा है कि चौथे तिमाही के नतीजे उनके बहुत स्ट्रॉन्ग आए हैं, एनालिस्ट एस्टिमेट से बेटर आपके आप कह सकते हैं रेवेन्यू आया है, वॉल्यूम लेड और स्ट्रॉन्ग ऑपरेटिंग लेवरेज के कारण मार्जिन्स में भी इंप्रूवमेंट आया है। अब याद रखिए जो डोमेस्टिक बिजनेस है इनका वो अभी ऑलरेडी प्री कोविड लेवल के ऊपर आ चुका है, तो बहुत पॉजिटिव कमेंट्री और बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स जो है मेक माई ट्रिप से आ रहा है, तो EaseMyTrip भी आज दिन के ट्रेड में फोकस में रहेगा।
ठीक है, कुछ एक अहम खबरें हैं जो हमने तीन खबरें छांट के आपके लिए अलग कर दिया त्रिमूर्ति, ताकि आपका फोकस थोड़ा ज़्यादा हो पाए। खबरें तो और भी होती हैं लेकिन इसको हम छांट के अलग करते हैं ताकि आपको ज़रा ज़्यादा अलग से नजर आए। त्रिमूर्ति Shares के अंदर EaseMyTrip के बारे में आज चर्चा हुई है, खबर आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। सुमित, आप जरा उसके चार्ट देखिए तो, क्योंकि अब छुट्टियां भी होने वाली है बच्चों की। और दूसरा EaseMyTrip को जरा देखिए, ठीक लग रहा है क्या आपको?
डिम्पी जी, चार्ट के बेसिस पे देखिए अभी भी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम नहीं बना। पिछली बार भी मार्च मंथ में अपने 200 मूविंग एवरेज को ही रिजेक्शन दिया और फिर से स्टॉक नीचे आ गया। हालांकि अगर आप एक स्ट्रॉन्ग बेस देखेंगे तो करीबन 40 से 41 का एक स्ट्रॉन्ग बेस है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर किसी के पास ऑलरेडी होल्डिंग है तो ये एक स्टॉप लॉस के साथ खड़े रहें। फ्रेश बाइंग के लिए मैं अभी भी सलाह नहीं दूंगा। अपने 200 मूविंग एवरेज जो एक एवरेज आ रही है 50 की, जब तक ये स्टॉक ये लेवल सस्टेन नहीं कर रहा on the closing basis, we will not enter a fresh trade here.
चलिए, फ्रेश ट्रेड की एंट्री पर इस वक्त कोई राय नहीं मिलेगी EaseMyTrip पर, हालांकि नतीजे अच्छे आते हुए देखने को मिले। लेकिन त्रिमूर्ति सेगमेंट में दो और स्टॉक्स जिस पर नेगेटिव न्यूज फ्लोज थे, Zydus Wellness कंपनी के एक ब्रांड शुगर लाइट के नाम के इस्तेमाल पर दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से रोक लगाई गई है। और इसके अलावा अगर आप देखें chemplast sanmar कंपनी के कमजोर नतीजे आए। संतोष, दोनों स्टॉक्स पर आपसे राय जानना चाहेंगे। Zydus Wellness करीब एक डेढ़ परसेंट की तेजी कल देख रहा था, केमप्लास्ट में बिकवाली थी और नतीजे भी कमजोर आए, ट्रेड्स कैसे लें?
पहले Zydus Wellness की बात करें तो यहाँ पर तो ज़्यादा मूवमेंट आता नहीं है, स्टॉक काफ़ी समय से कंसोलिडेट कर रहा है, लेकिन अपने एग्जैक्ट 200 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो हो सकता है यहाँ पर वापस से एक सेलिंग प्रेशर आ जाए, स्टॉक चौदह सौ रुपये के आसपास आपको मिले। वहाँ एक बेस है, वहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। तो यहाँ पर किसी की ऑलरेडी पोजीशन है, पोजिशनल ट्रेडर है, तो चौदह सौ रुपये का स्टॉप लॉस माइंड में रखना चाहिए। अगला स्टॉक है केमप्लास्ट का। तो केमप्लास्ट की बात करें तो ये स्टॉक भी कोई मेजर अप ट्रेंड में नहीं है, साइडवेज में ही है। इमीडिएटली 420 एक सपोर्ट है, अगर 420 के नीचे फिसलता है तो शायद यहाँ पर और कमजोरी बढ़ सकती है, स्टॉक 370 की ओर जा सकता है। सो दोनों में ही कोई क्लियर ट्रेंड तो नहीं है, रेजिस्टेंस के पास आते तो शायद वीकनेस आ सकती है।
आ सकती है, कोई बात नहीं। काफ़ी चलाऊ भी वो स्टॉक है, आईपीओ के बाद बड़ा फेमस हो गया था और अभी कमज़ोर नतीजे के चलते कमज़ोरी की उम्मीद है संतोष को। हमारे साथ।